मेडिकल साइंस में कई बार ऐसे दूललब केस डॉक्टर्स के सामने आते हैं जिनको हेंडल करना डॉक्टर्स के लिए किसी चैलेंज से कम नहीं होता ऐसा ही एक केस उदैपुर के गितांजली हॉस्पिटल में आया जहां पर गर्बबती महिला का वाल्व खराब था डॉक्टरों ने बताई कि महिला का वाल्व खराब होने की वज़े से गर्बबबब पल रहे नवजात को बचाना मुश्किल होता है ऐसे में डॉक्टरों ने समय लेते हुए गर्बबती महिला को भरती कर दिया लगातार मॉनिटरिंग करने के बाद जब प्रसव का समय आया तो काडियेक सर्जन डॉक्टर संजे गांधी गायनी डॉक्टर अंजिना वर्मा, डॉक्टर अंकूर गांधी, डॉक्टर कलपेश मिस्त्री और डॉक्टर मनमो जिन्दल ने डाइक घंटे के ऑप्रेशन में पहले सिजेरियन कर बच्ची को सुरक्षित निकाला फिर वाल्व का ऑप्रेशन किया, सर्जन ने बताए कि इस तरह का ये भारत में दूसरा केस रजिस्टर हुआ है ये एक 22 साल की महिला थी जो की प्रेशन हुई और जिसको हार्ट के वाल की प्रोल्म थी हार्ट का वाल गंभीर रूप से स्युकडा हुआ था और प्रेशन को आगे कॉंटिन्यू करना एक बहुत बड़ी चुनोती था पेशन के लिए जिसमें मा के लिए और बच्चे के लिए जान का खत्रा बना हुआ था अब इस प्रेशन को कॉंटिन्यू करवाना और उनको बच्चे को और मा को दोनों को बचाना ये बहुत बड़ी चुनोती थी हमारे लिए पर हमारे पास पूरी टीम उपलब थी यहां पर आफ्ट्रेटिशन, गाइनेकलोजिस्ट, कार्डियोलोजिस्ट, कार्डिक सर्जन, कार्डिक एनेस्थेटिस्ट तो हम पांचों लोगों ने डिसाइड किया कि हम इनको जितना लंबा हो सकता है दवाईयों पे रखें और ताकि जब एक वायबल बच्चा हो जावे, मा के पेट के अंदर जब हम मालूम पड़ जाए कि बच्चा बहारा के अपने लाइफ को सस्टेन कर सकता है, तब हमको इसका ऑपरेशन कर देना चाहिए, और उससे पहले अगर किसी की तबित खराब हो जाती है, तब भी हम ऑपरेशन करने के लिए तयार थे, इसलिए हमने मा को यहाँ भरती करके रखा हुआ थे, और जब हमें लगा कि बच्चा उस वायबलिटी को क्रोस कर चुका है, अब य भारा कि अपना जीवन आराम से निकाल सकता है, तब हमने इलेक्टिव प्लान्ट साइमल्टेनियस एकी सिटिंग में, एकी ओपरेशन थेटर में, एकी एनस्थीसिया में, लोगों ने मिलके हमारे जो गाइनेकलोजिस्स से अंधना वर्मा मैडम, मैं डोक्टर संजे इनस्थेटिस, डोक्टर अंकुर गांधी, डोक्टर कलपेश मिस्तरी, हम सबने मिलके इस ओपरेशन को अंजाम दिया, और उपर वाले की बहुत किरपा रही, रहम रही, पेशेंट के उपर और पेशेंट की होने वाले बच्चे के उपर, कि हम इन दोनों को बचा पाए। इसको हम सब्ता दर सब्ता दर आगे बढ़ते गए, क्योंकि बच्चे में भी जो कमजोरी है, क्योंकि खून का सप्लाई, पूरी बॉड़ी में खून की सप्लाई कम हो जाती है, बच्चे को भी सप्लाई कम हो रही है, बच्चा कमजोर है, तो हम सब्ता दर सब्ता इसकी सो सुलोचला नाम की इस महिला और इसकी नवजाद बच्ची की हालत अब खत्रे से बाहर है दोनों को जल्द अस्पताल से चुटी दे दी जाएगी आपरेशन के बाद सुलोचना का पती पत्मी और बच्ची को सुरक्षित पाकर बहुत खुश है वहीं अस्पताल के निदेशक अंकित अगरवाल ने कहा कि इस दुरलब केस में मोत के मूँ से बच्ची और उसकी मा निकली है ऐसे में बच्ची के पढ़ाई तक के लिए स्कॉलर्शिप अस्पताल की और से देने का निर्ने लिया है मैं बहुत अच्चा मेसुस कर रहा हूँ पहले जब इसका पता था कि इसी ये प्रोब्लम होगी फिर भी हमने सोचा कि इसको अच्छी तरह से अगर बड़िया डोक्टर मिल जाए अपनको तो ये सक्सिज हो सकता है तो हमने फिर यहां पर गितांजली में जब पता चला कि डोक्टर साब सही है और ये स्चाक काम को कर सकते हैं और उन्होंने का कि बहुत अच्छे डोक्टर हैं महाँ पर की इडमिट हो गए था उपरवाले की दुआ से नवा महिना इस्टाट हो गया और दस दिन ज्यादा निकल गया इससे बेवी भी अच्छी हो गई और यहां गाईनिक का कहना है डोक्टर का कहना है कि बहुत अच्छा हो गया बच्ची को अपन बचा सकते हैं और फिर भी एक परसेंट रिस्क एसी थी कि कुछ भी नहीं कह सकते थे कि कुछ भी हो सकता है उपरवाले की दुआ करके हमने उपरेशन ठीटर में जाने दिया और उपरसे बगवान का नाम लेके सब कुछ पांच गंडे बाद पता चला है कि सब कुछ सही है गितांजी की हमाई टीम को इस बागर पराप्त हुआ कि हमें ऐसा केस आया जिसे हमाई टीम ने काडियक सर्जरी की काडियोलोजी की गानेकलोजी की और पडियाटिक की सब ने मिलके माता एवं उसकी बच्ची बेटी की जान बचाई जो कि एक बहुत ही जटल ऑपरेशन थ दो में ने इसको अमने पसाथ में रखा तो हमें लगाव सा हो गया है उस परिवार उस बच्ची से जोकि एक बहुत प्रेशन स्टाइल्ड है इतनी मुस्चिबत गुजर के ये इस दर्ती पे उस ने जर्म लिया है और इसी और हमारे प्लदान मंत्री नेंदर मुदी जी श जी शिक्चा पाए तो हम एज़े कितांडी उनिवर्स्टीज को पुरा से योग करेंगे उसको स्टॉलिश को प्रड़क्ट